Hello everyone, मेरा नाम पंकत चुरेंद्र है, मैं गवर्मेंट कंगलामांजी कॉलेज डॉंडी से बिएसी थर्ड इयर का स्टुडेंट हूँ, मेरा प्रेजेंटेशन टॉपिक एंट अमीवा हिस्टोलिटिका है। यह एक प्रकार का परजीवी होता है, जो मनुष्य के गला, आत, अमासाय, फेफडे में पाया जाता है, जो घातक बीमारी का कारण बनता है, जैसे अमीबिक, पेचीस या अमीबियासीस। इसका क्लासिफिगेशन देखते हैं। फालम, फ्रोटोजवा, क्लास, लोबीसिया, ओडर, अमोबियासीस, फेमली, सारकोडीना, जीन्स, एंटमीबा हिस्टोलिटिका। हैबिट्स एंड हैबिटेट्स ओफ एंटमीबा हिस्टोलिटिका। एंटमीबा हिस्टोलिटिका सुच्म है और बड़ी आत के उपरी भाग यानि मनुश के ब्रियदंत में एक एंडो परजिवी के रूप में रहती है। यह बड़ी आत के शलेश्म और उपसलेश्म परतों में रहता है। यह मुख्य रूप से आतों की दिवार के उत्तकों पर फीड करता है और अक्सर गंभीर अलसर और फोड़े पैदा करता है। पुराने मामलों में यह यकरित, फेफडे, मस्तिश्क और अन्य अंगों तक पहुचने के लिए रक्त परी संचरण में प्रवेश कर सकता है। यह एक गंभीर और अक्सर घातक बिमारी का कारण बनता है जिसे अमिबिक पेचीस या अमिबियासीस कहा जाता है। न्यूट्रिशन अफ एंटमीबा हिस्टोलिटिका में पोशन होलोजोईक है। यह मुख्य रूप से रक्त कणिकाओं, अन्य पोशक तत्वों, बैक्डेरिया और खमीर पर फीड करता है। यह आसपास के माध्यम से पदार्थों को सेप्रोजाईक रूप से भी अवशोशित कर सकता है। धन्यमाद। झाल